नमस्कार दोस्तों, Aditya Electronics Works में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं एक Dj Light है जो कि डैमेज हो चुकी है, इसे ठीक करना है। दोस्तों ये अक्सर डीजे वाले गाड़ियों पे यूज की जाती है और डेकोरेशन पे यूज की जाती है। चलिए दोस्तों इसे स्टेप बाय स्टेप कैसे खोलना है वो मैं दिखाने वाला हूँ। वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को दबा करके ऑल में सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ऊपर में जितनी भी स्क्रूप लगी हुई है उसे पहले अच्छे से खोल लेना है और उसे खोलने के बाद हमें ऊपर वाली ग्रिल को हटानी होगी, वो भी सावधानीपूर्वक, क्योंकि ये बेंड हो चुकी है और इससे हमारे एलईडी कहीं कबड़ ना जाए, उसका ध्यान रखना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप ग्रिल को देख सकते हैं, ये काफ़ी बुरा तरह से बेंड हो चुका है, ये देखिए। तो इसे हमें अब सीधा करना होगा। इसे सीधा करना तो खैर काफ़ी इजी है। दोस्तों इस ग्रिल को चलिए अब रखते हैं साइड में। अब दोस्तों यहाँ पे ऊपर में जो एलईडी के बॉल्स लगे हुए हैं इसे भी थोड़ी सावधानी से वो निकालनी पड़ेगी और अब इन बॉल को साइड में रख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो स्क्रूप से ये प्लेट टाइट था, एलईडी वाला प्लेट, इसके स्क्रूप को भी खोल लेना है और बाकी जो टूटा है उसे भी अच्छे से निकाल लेंगे। अब दोस्तों हमें यहाँ पे नीचे देखना है तो एक फ़ैन का कनेक्शन है जो कि एस एम पी एस से खुल चुका है। दोस्तों यहाँ पर फ़ैन इसलिए लगाया जाता है ताकि इसका जो कीट रहे वो भी ठंडा रहे और हीट सिंक जो कि एलईडी बल्ब जलने के दौरान गर्म होती है उसकी प्लेट को भी ये ठंडा रखे। अब दोस्तों आइए हम इसे बाहर निकाल के देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एस एम पी एस के साथ कनेक्शन कर लेते हैं और एक बार इसे चेक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने एस एम पी एस के साथ में एक कागज़ का टुकड़ा रख दिया है ताकि वो बॉडी के साथ टच ना हो, नहीं तो शॉर्ट सर्किट से ख़राबी हो सकती है। दोस्तों अब इसमें हम लाइन दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे पीला वाला जो वायर है वो बोर्ड में डाल चुके हैं। अब इसका स्विच को ऑन करते हैं तो ये देखिए Dj Light जो है ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है और इसका सारा एलईडी सही है। यानी दोस्तों ये लाइट चालू कंडीशन में है। अब दोस्तों इसके प्लग को हम लाइन से हटा देंगे और इसे वापस से सही तरीके से सेट कर देंगे, फिर हमारा ये लाइट सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि एक एस एम पी एस है और इसे हमें फाइबर बॉडी के साथ ही नट के थ्रू टाइट करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रू को अच्छे से टाइट कर दे रहे हैं, देखना कहीं ये गिर ना जाए, उसे देख लेना है। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे हम इस बॉडी को एलईडी प्लेट को अच्छे से नट का बोल्ट का जो जगह होता है वो स्क्रू देख के और बिठा लेना है।
उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, दो स्क्रूप का जगह मिला है। तो अब इस स्क्रूप को भी हम कस लेंगे। दोस्तों यहाँ पे दो स्क्रूप का ही जगह में मिल पाया है, बाकी का दो टूट चुका है। तो वो उन दो स्क्रूप को टाइट से पूरा कस लेना है बॉडी के साथ। अब दोस्तों जो दो स्क्रूप के नट जो जगह थे वो जो टूट चुके हैं उसके हम तार के थ्रू बांध देंगे। तो यहाँ पर आप कॉपर वायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और नहीं तो लोहे के तार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पतला तार का ही इस्तेमाल से ये अच्छा से बंधाएगा, तो इसे हमें अच्छे से बांध लेना है। तो दोस्तों हम इसे बांध लेते हैं, फिर दिखाते हैं। जहाँ पे आपको जगह मिले जुगाड़ के हिसाब से तार के साथ एलईडी प्लेट को बांध देना है। दोस्तों वो आगे पीछे भी ना जाए वो उसका भी ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे एलईडी प्लेट हमारा फिक्स हो चुका है बिल्कुल सही तरीके से। तो अब इसके ऊपर वाले जो एलईडी बॉल्स थे उन बॉल को हम अच्छे से बिठा देंगे। वो भी देखिए जो उसका फ्रेमिंग है वो जो फ्रेम में बैठेगा उसी फ्रेम के साथ बैठाना है, नहीं तो फिर आगे पीछे वो बैठेगा नहीं। चलिए दोस्तों मैं इसे फटाफट बिठा लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर फाइनली आप देख सकते हैं हमारी सारी जो एलईडी के बॉल्स थी वो अपनी जगह पे बैठ चुकी है। अब दोस्तों इसका ऊपर वाला ग्रिल को हमें लगा देना अच्छे से, और यहाँ पे इसमें जो स्क्रू आएंगे उन्हें भी अच्छे से कस देना है। दोस्तों स्क्रू को अच्छे से देख लेना है पूरा टाइट करके और पूरा टाइट से कस देना है। अब दोस्तों आइए हम इसे एक बार लाइन में दे करके और टेस्टिंग भी कर लेते हैं। दोस्तों इसका एसी कोड है, इसे हम बोर्ड में लगाएंगे और इस पर लाइन दे के चेक करते हैं। दोस्तों यहाँ पर लाइन देने पे हमारे यहाँ पे देख सकते हैं बैक डिस्प्ले में अब लाइन आ चुकी है। अब दोस्तों इसे हम देख लेते हैं इसकी जो लाइटिंग है सब सही तो है ना। तो दोस्तों आप इसकी लाइटिंग को देख सकते हैं, काफ़ी परफेक्ट है। तो हमारे दोस्तों Dj Light बिल्कुल सही तरीक़ा से ठीक हो चुका है। दोस्तों आप इसका कुछ इफेक्ट देख लीजिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकन को दबा करके ऑल में सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं इसका नेक्स्ट वीडियो में।